Hi friends, this is Sanchari and welcome back to my YouTube channel EH Cooking. आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी एंड टेम्पटिंग एक फ़िश के रेसिपी। बनाना इसको बहुत आसान है, मिनटों में बन के रेडी हो जाता है और प्लेन स्टीम्ड राइस के साथ ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने लिया है canned sardine fish. पहले मैं फ़िश को कैन से निकाल लेती हूँ। जो लोग फ़िश लवर हो उन लोगों को मैं बताना चाहती हूँ, एक बार मेरी तरीके से sardine fish को प्रिपेयर करके देखिएगा, अब बार बार इसको बनाना प्रेफर करेंगे। तो फ़िश को मैं कैन से निकाल चुकी हूँ और अब देख सकते हो कैन में कितना ज़्यादा ऑयल है। अभी इसी ऑयल से फुल जो रेसिपी है वो बन के रेडी हो जाएगा। पहले हम एक पैन को गर्म कर लेंगे और जैसे ही पैन गर्म हो जाए पूरा ऑयल हम पैन में डाल देंगे। बाहर से और ऑयल का यूज़ हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे क्योंकि कैन में सफिशिएंट ऑयल है और इसी ऑयल से फुल रेसिपी प्रिपेयर होके रेडी हो जाएगा। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए कुछ लहसुन के कलियाँ फाइनली चॉप करके मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। और पहले लहसुन को हम कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो निकल जाए। साथ में हम इसमें डाल देंगे ग्रेटेड जिंजर। आप चाहो तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। जिंजर डालने के बाद भी कुछ सेकंड्स के लिए हम इसको फ्राई कर लेंगे। जैसे ही जिंजर एंड गार्लिक अच्छे से फ्राई हो जाए इसमें हम डाल देंगे पहले से कटे हुए प्याज। छः मीडियम साइज के प्याज को मैं फाइनली स्लाइस करके रखी थी, वो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। जो रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ उसमें आपको प्याज का यूज़ थोड़ा ज़्यादा ही करना है, तब जाके इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो प्याज डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। पहले हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने से प्याज बहुत आसानी से सॉफ्ट हो जाएगा, बहुत कम टाइम में ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे नमक डालने के बाद और तब तक हम प्याज को भूनते रहेंगे जब तक ना प्याज का कलर भी चेंज हो जाए और प्याज अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए। तो तीन से चार मिनट प्याज को भूनने के बाद प्याज बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, कलर भी चेंज हो गया है। इसमें अभी हम डाल देंगे दो मीडियम साइज के टमाटर राफली चॉप करके। एक से दो मिनट के लिए फिर से भूनेंगे टमाटर को प्याज के साथ और दो से तीन मिनट में आप देखेंगे टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अभी इसमें मैं डाल रही हूँ चिली। चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए, लेकिन ये रेसिपी में तीखापन थोड़ा ज़्यादा हो तो खाने के टाइम ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ में हम कुछ मसाला भी डाल देंगे। पहले मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर एक चम्मच, साथ में डाल दूँगी धनिया पाउडर एक चम्मच, हल्दी डाल दूँगी एक चम्मच और डालूँगी लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए, जितना तीखा आपको पसंद है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक मिनट के लिए हम फिर से मसालों को अच्छे से भूनेंगे।
फुल कुकिंग प्रोसेस में गैस का फ्लेम रहेगा बिल्कुल मीडियम। तेज आंच में हम इसे नहीं फ्राई करेंगे। अभी मसाला रेडी होने के बाद जो फ़िश कैन में था उसको मैं डायरेक्ट मसालों में डाल रही हूँ। Sardine fish by nature बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है, इसको कुक करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो मसालों के साथ फ़िश को हम पहले अच्छे से मिक्स करेंगे और स्पैचुला से फ़िश को हम अच्छे से मैश करते जाएंगे। ये इतना सॉफ्ट होता है कि ये बहुत अच्छे से मसालों के साथ मिक्स हो जाता है। तो स्पैचुला से अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे और साथ में हम इसको भूनते जाएंगे। तब तक भूनेंगे जब तक ना मसालों में फ़िश बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए, मसाला फुल एब्जॉर्ब हो जाए फ़िश में। तो तीन से चार मिनट लगातार भूनने के बाद आप देख सकते हो अलग से पता नहीं चल रहा है कि जो मसाला है इसके अंदर फ़िश है। अभी ऊपर से हम थोड़ा सा नमक फिर से डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। पहले भी हम नमक डाले थे तो नमक अपना आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिश डालने के बाद चार से पाँच मिनट आपको इसे कुक करना है। एंड में हम ऊपर से डाल देंगे फाइनली चॉप किए हुए धनिया पत्ता और एक मिनट के लिए हाई फ्लेम में हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। तो sardine fish बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा। इसको अब मैं सजेस्ट करूंगी आप प्लेन वाइट राइस के साथ ही सर्व कीजिए। आप इसको चाहो तो ऐसे स्टफिंग भी यूज़ कर सकते हो। ये रेसिपी अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो please do subscribe my channel, like, share and leave your comment. Thank you very much. फिर मिलती हूँ ऐसी कोई न्यू रेसिपी के साथ। Stay safe, stay healthy, bye bye.